नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Sunil Sahu है और आज हम पढ़ने वाले हैं Collection. ये आपका फेवरेट सब्जेक्ट है। अब आपको लगता होगा ये फेवरेट सब्जेक्ट क्यों है, क्योंकि हर व्यक्ति Collection में लगा है। Collection मतलब इकट्ठा करना, सब हर व्यक्ति इकट्ठा करने में लगा है। क्या इकट्ठा करने में लगा है? तो बोले भैया चलो पैसा इकट्ठा करो, चलो कार इकट्ठी करो, मकान इकट्ठा करो, कुछ नहीं तो फेसबुक के ऊपर अपना फ़ोटो अपलोड कर दो और वहाँ पर लाइक इकट्ठे करो, कुछ नहीं तो लिंक्डइन पे जाओ, वहाँ पर कनेक्शन इकट्ठे करो। आपको जो भी करना है सब यहाँ पर इकट्ठा करना है। तो ऑब्वियसली आपका जो Collection है ये एक आपका जो है फेवरेट सब्जेक्ट होने वाला है। तो आज आपको बड़ा मज़ा आएगा, हम इसको पढ़ते हैं। अब अब तो हम जो है फेसबुक के ऊपर फ़ोटो कलेक्ट, लाइक कलेक्ट करते हैं, लिंक्डइन पे कनेक्शन कलेक्ट करते हैं, लेकिन पुराने ज़माने में हो सकता था लोग पहले जो है कॉइन कलेक्ट करते थे। ये दिख रहा है आपको कॉइन्स, बहुत सारे कॉइन्स आपको दिख रहे होंगे, हमारी जो है भारतीय मुद्रा है। और उसी तरह उससे उस और भी जो है लोग इकट्ठा किया करते थे, जैसे कि डाक टिकट। अब तो ईमेल का ज़माना है तो ये सब जो है भूल गए, अब तो कोई इकट्ठा नहीं करता। डाक टिकट क्या होते हैं तो लोगों को तो पता भी नहीं होगा, राइट। उसी तरह यहाँ पर हमारे मुकेश भाई अंबानी हैं, ये आपका फेवरेट कार का Collection करते हैं, तो आपके भी मन में लगता होगा चलो हम भी कार का Collection करेंगे, तो बिल्कुल करें आप, बड़ा मज़ा वाला काम है, आप बिल्कुल उसको कलेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो अब आपके मन में क्वेश्चन होगा क्या एक ही टाइप का Collection करेंगे हम, जैसे कि सारी की कार, जैसे कि सारे डाक टिकट्स, जैसे कि सारे आपके जो है कॉइन्स, या फिर जो है फेसबुक के लाइक्स, इसके ही Collection करेंगे? बोले नहीं, आप चाहो तो अलग अलग चीज़ों का भी Collection कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे ये एंटीक आइटम्स आपको देख रहे होंगे, आप चाहो तो ये एंटीक आइटम्स का अलग अलग ऑब्जेक्ट का अलग अलग टाइप का भी Collection कर सकते हैं। वेरी गुड। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, बोले सर जावा क्या करता है? तो ये तो Collection ठीक है, ये तो हम हमारे जीवन में करते हैं, लेकिन जावा क्या काहे का Collection करता है? तो बेटा जावा ये बोलता है कि जावा इज़ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, ये तो हमने पढ़ लिया है, और जावा के अंदर जो भी होते हैं वो सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं। तो ऑब्वियसली जावा एक ही चीज़ को कलेक्ट कर सकता है जिसका नाम है ऑब्जेक्ट। तो जब हम Collection की बात करेंगे जावा के अंदर तो it is the collection of objects, समझ गए आप लोग। तो यहाँ बहुत सारे जब ऑब्जेक्ट एक जगह मिलकर आप रखोगे तो वो कहलाएगा Collection. वेरी गुड सर। तो गुरु जी आप ये बता दो कि इसको प्रोग्राम में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर जैसे <clears throat> हर चीज़ के लिए क्लास होती है, इसी Collection की भी यहाँ क्लास होती है, और उसका नाम होता है अरे list, उसका नाम होता है अरे list. और अरे list का जो है आपने एक ऑब्जेक्ट बनाया और ऑब्जेक्ट में को हमने न्यू करके मेमोरी एलोकेट की है, न्यू अरे list, और यहाँ पर मेमोरी एलोकेट कर दी। वेरी गुड। अब इसके अंदर किसी एलिमेंट को ऐड करना है तो हमारे पास यहाँ पर ऐड मेथड होता है, ऐड, और उसके अंदर जो वैल्यू आपको ऐड करना कर दो, जैसे कि वन, है ना। फिर वापस हमने ऐड को कॉल किया, हमने दूसरी वैल्यू पास कर दी टू, उसको ऐड कर दिया। उसी तरह ऐड कॉल किया, उसमें तीसरी वैल्यू पास की थ्री फोर फाइव सिक्स, जितने आपको एलिमेंट को ऐड करना आप उसको ऐड कर सकते हो। जब आप इसको ऐड करोगे तो you will realise कि ये तो पूरी की पूरी list बन चुकी है, और इसका नाम भी आप देखोगे तो अरे list है, राइट। और जब भी ये list बनेगी तो इसमें से हर एलिमेंट को आप चाहो तो इंडेक्स नंबर की मदद से एक्सेस कर सकते हो, जीरो वन टू थ्री फोर। तो अब इंडेक्स नंबर की मदद से यदि आपको एक्सेस करना है तो कैसे करोगे? तो उसके लिए वो बोलता है कि आप यहाँ पर एक मेथड कॉल करो जिसका नाम है गेट, और उसके अंदर इंडेक्स पास कर दो जीरो नंबर, जीरो मतलब पहला एलिमेंट, वन मतलब दूसरा एलिमेंट। याद रखें जब भी जावा में इंडेक्स की वैल्यू आएगी तो इंडेक्स हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। फाइन। तो अब आप यहाँ पर system dot out dot println किया है और इसकी मदद से हमने get zero, get one, get two, get three मतलब चार एलिमेंट को फेच कर करके वहाँ प्रिंट कराया है। अब यदि आपको लगता है कि भाई किसी पर्टिकुलर टाइम पे आपको पता लगाना है कि अरे बोले मैंने इस अरे लिस्ट के अंदर, इस Collection के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट तो ऐड कर दिए हैं, लेकिन कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स को मैंने ऐड किया है, तो वो नंबर ऑफ एलिमेंट्स आप पता लगा सकते हो। तो उसके लिए यहाँ पर इसके अंदर अरे लिस्ट के अंदर एक मेथड होता है जिसका नाम होता है साइज़। साइज़ की मदद से आप पता लगा सकते हो भाई इसके अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट हमने ऐड किए हैं, राइट। समझ गए आप? ठीक है, वेरी गुड सर, ये तो समझ में आ गया। अब आप इसको चला के भी बता दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास हमारा फेवरेट एडिटर है जिसका नाम है एक्लिप्स। ये एक्लिप्स एडिटर की लिंक कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे कॉन्फ़िगर करना है, ये मैं आपको नीचे लिंक comment बॉक्स में दे दूंगा। उसकी मदद से आप अपना एक्लिप्स एडिटर डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अब इस एक्लिप्स के अंदर मैंने एक प्रोजेक्ट बना रखा है, माई प्रोजेक्ट, जिसके अंदर आपका जो है सोर्स है डिफ़ॉल्ट पैकेज होता है, जिसके अंदर मैंने एक अरे लिस्ट करके क्लास बना रखी है। इसका काम होता है भी इसको एग्जीक्यूटिबल बनाना है। तो जब भी किसी क्लास को एग्जीक्यूटिबल बनाना हो तो हमें उसमें मेन मेथड बनाना पड़ता है। जो प्रोग्राम अभी हमने स्लाइड पे डिस्कस किया था वही हमने यहाँ बना लिया है, अरे लिस्ट बना ली, उसको हमने मेमोरी एलोकेट कर दी। यहाँ पर आप देखोगे C dot add one two three four हमने चार एलिमेंट को ऐड कर दिया, उसकी साइज़ को यहाँ पर प्रिंट करा दिया, अभी क्या साइज़ होगी पर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स को हमने ऐड किया है। और उसी तरह system dot out dot println की मदद से हमने zero one two three four करके उसके एलिमेंट्स को फेच करके प्रिंट कराया है। हम चाहें तो इसको रन करके भी देख सकते हैं। तो रन इसके लिए यहाँ पर ऑप्शन होता है, यहाँ राइट क्लिक करो किसी भी प्रोग्राम पर, यहाँ लिखो रन और यहाँ जावा एप्लीकेशन करोगे तो रन एस कर देगा। आप देखोगे तो नीचे आउटपुट आ जाएगा आपका साइज़, यहाँ आपने साइज़ प्रिंट कराया तो साइज़ चार आ गया है, और उसके अलावा उसके नंबर ऑफ एलिमेंट चार थे तो ये वन टू थ्री फोर आपके चार आ चुके हैं, राइट। ठीक है दोस्तों, तो आगे आपको समझ में। अब हम चलते हैं इधर हमारे वापस स्लाइड की तरफ। तो हम स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो ये रही हमारी स्लाइड, लेट्स गो अहेड. ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया। अब इसमें कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स को आप ऐड कर सकते हो, ये आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा। तो आप चाहो तो इसमें अनलिमिटेड नंबर ऑफ एलिमेंट्स को ऐड कर सकते हो। अनलिमिटेड मतलब वन टू थ्री फोर दस बीस चालीस पचास हज़ार, जितने चाहे आप उतने एलिमेंट्स को ऐड कर सकते हो, यहाँ कोई लिमिटेशन नहीं है। बस ये देख लेना भी आपके जो है आपके जेवीएम की मेमोरी या आपके कंप्यूटर की मेमोरी को अलग जो है उसको अलाउ करती हूँ। और उसके बाद जब भी हमको चाहिए कि भी हमारे Collection में कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स ये पता लगाना हो, तो फिर हम चाहें तो साइज़ करके इसका मेथड होता है, उसे इसकी साइज़ पता लगा सकते हैं। आगे बच्चों समझो, वेरी गुड सर, ये तो समझ में आ गया। ठीक है, अब आप ये बताइए इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स हम ऐड तो कर सकते हैं, क्या इसमें रिमूव कर सकते हैं? यदि हमारे पास बहुत सारे एलिमेंट है, किसी को सर्च करना है तो क्या सर्च कर सकते हैं, या फिर जो है किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को हमको चेंज करना हो, रिप्लेस करना तो कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक एडिशनल मेथड पाया जाता है, एक और मेथड पाया जाता है जिसका नाम होता है रिमूव, जिसके अंदर आप जिस एलिमेंट को रिमूव करना चाहते हैं उसका इंडेक्स नंबर पास कर दीजिए। जैसे ही आप उसका इंडेक्स नंबर पास करेंगे तो वो एलिमेंट विल बी रिमूव, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। और रिमूव करने के बाद जो भी आपका एलिमेंट वहाँ स्टोर होगा उसकी वैल्यू आपको रिटर्न कर देगा, तो आर में मिल जाएगा क्या उसने जो है कौन सा एलिमेंट अभी रिमूव किया। फिर आपको लग रहा है कि किसी पर्टिकुलर एलिमेंट जो पहले से मौजूद है उसको चेंज करना है, तो आप चाहो तो उसको चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर मेथड होता है सेट, उसमें पास करो वही कौन से इंडेक्स नंबर, बोले सेकंड इंडेक्स नंबर की वैल्यू जो भी है उसको किससे चेंज कर दो, उसको नई वैल्यू से चेंज कर दो जो कि शाह है। पुरानी कोई भी आपकी वैल्यू होगी उसको जाके वो चेंज कर देगा, राइट। उसी तरह यदि आपको ये पता लगाना है कि कोई मेरे पास एलिमेंट है, वो एलिमेंट इसमें मौजूद है क्या, तो मैंने बोला अभी सी कॉलन डॉट कंटेंट्स, इसके अंदर मेथड होता है, उसके अंदर मैं वैल्यू पास करूँगा राम, तो वो अगर राम नाम की वैल्यू कोई इसके अंदर मौजूद होगी तो बोल देगा ट्रू, अदरवाइज फॉल्स, तो ये फ्लैग में उसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी, राइट। उसी तरह यदि आपकी कोई वैल्यू है उसका इंडेक्स नंबर पता लगाना हो तो यहाँ पर आपके पास ये वैल्यू होती है, उसको राम को पास करो, इंडेक्स ऑफ से इंडेक्स ऑफ करके मेथड कॉल करो तो बता देगा भी राम को सर्च करेगा और सर्च करने के बाद बता देगा भी कौन से इंडेक्स नंबर पर मौजूद का होता है, नहीं होगा तो माइनस वन दे देगा, राइट। उसी तरह यदि आपको अपने Collection में सारे एलिमेंट को रिमूव करना है या आपके Collection को खाली करना है, क्लियर करना है, तो उसके लिए फिर मेथड होता है क्लियर। तो आगे आपको समझ में रिमूव जिससे आप एलिमेंट को रिमूव कर सकते हो, सेट जिससे आप किसी भी एलिमेंट को चेंज कर सकते हो, कंटेंट्स जिससे किसी एलिमेंट की आ, है कि नहीं पता लगा सकते हो, और <clears throat> इंडेक्स ऑफ जिससे आप किसी भी एलिमेंट का इंडेक्स नंबर पता लगा सकते हो। उसी तरह का सारे एलिमेंट को रिमूव करना है तो आप उसको रिमूव भी कर सकते हो। समझ गए दोस्तों आप? ठीक है, चलते हैं आगे। तो अब <clears throat> आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा या बहुत सारे लोग सोच भी रहे होंगे, बोले सर ये तो समझ में आ गया कि भाई ये Collection होता है, इसमें हमने इतने नंबर ऑफ एलिमेंट्स को ऐड कर दिया है, लेकिन ये तो ऐसा लग रहा है जैसे तो अरे ही है, जैसे हम पहले पढ़ के आ चुके हैं, आपने एक वीडियो भी बनाया था अरे के ऊपर, तो ये तो ऐसी फीलिंग दे रहा है कि ये तो अरे है, this not the collection. तो आप ये बताइए गुरुजी कि भाई अरे और Collection में डिफरेंस क्या होता है, राइट, कि अरे और Collection में डिफरेंस क्या होता है। ये तो अरे जैसी फीलिंग दे रहा है। वेरी गुड क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके मन में आया है। तो मैं आपको बता दूं, जब आप अरे बनाते हो तो इस तरीके से बनाते हो, जैसे इंटीजर का अरे बनाना है तो हमने बोला इंटीजर टेबल न्यू इंट और टेन जो है उसकी साइज़ बता दी। इसका मतलब क्या है कि जब भी आप अरे बनाते हो तो उसकी साइज़ फिक्स होती है, उसकी साइज़ क्या होती है आपकी फिक्स साइज़ का होता है। और अगर आपने एक बार दस एलिमेंट का अरे बनाया है तो आप उसमें ग्यारहवां एलिमेंट स्टोर नहीं कर सकते, और नो भी करोगे तब भी वो दस के लिए मेमोरी ऑक्यूपाई करने वाला है, राइट। दूसरा, अगर आपने उसमें इंटीजर टाइप का अरे बनाया है तो उसमें सारे के सारे सेम टाइप, मतलब सारे के सारे इंटीजर होंगे, उसमें अलग अलग टाइप के ऑब्जेक्ट या अलग अलग टाइप की वैल्यू आप उसमें स्टोर नहीं करा सकते। ये आपकी जो है अरे की लिमिटेशन होती है। जैसे कि ये भाई साहब, इनकी जो है <clears throat> इनकी डाइट फिक्स है। डाइट फिक्स है मतलब कि इनका साइज़ फिक्स है डाइट का, कोई इतना है तो इतना ही खाएंगे, और क्या खाएंगे, किस टाइप का खाएंगे वो भी फिक्स है। ऐसा नहीं कि रोज़ अलग अलग टाइप का कुछ वेरी करें, ऐसा नहीं, जितना उनका डाइट फिक्स है, फिक्स साइज़ का है तो फिक्स साइज़ करेगा, और जो खाना है उसका टाइप भी फिक्स रहेगा। लेकिन Collection बोलता है मेरी साइज़ अनलिमिटेड होती है, जितने चाहो आप उतने एलिमेंट को इंसर्ट करा दो।
राइट। और उसके अंदर आप चाहो तो अलग अलग टाइप के भी ऑब्जेक्ट स्टोर करा सकते हो, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्ट भी स्टोर करा सकते हो। जैसे कि ये भाई साहब, इनकी जो है डाइट अनलिमिटेड है, जितना खिलाओ खाते जाएंगे खाते जाएंगे खाते जाएंगे जब तक कि शरीर अलाउ कर रहा है। और जो भी खिलाना चाहो वो खा लेंगे। आप उनको चाहो तो पिज़्ज़ा खिलाओ, बर्गर खिलाओ, समोसा खिलाओ, कचौरी खिलाओ, जो खाना वो खिलाओ, कोई भी टाइप का ऑब्जेक्ट खिला दो, ये भाई साहब खा लेंगे। तो यही डिफरेंस होता है हमारे अरे और Collection के। समझ में आ गया आपको? जी गुरु जी समझ में आ गया। तो चलते हैं आगे। अब ये बताइए सर कि इसमें जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्ट कैसे स्टोर करेंगे और कौन कौन से टाइप के ऑब्जेक्ट स्टोर कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है, तो अब जावा तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, इसके अंदर आप चाहो तो इंटीजर और डबल और स्ट्रिंग और बुलियन और एनी कोई भी क्लास टाइप का ऑब्जेक्ट आप जो है जब चाहो इसमें स्टोर करा सकते हो। बोले कैसे स्टोर करा सकते हैं, तो बोले देख लो भैया आप कि यहाँ पर हमने बोला न्यू करके अरे लिस्ट का ऑब्जेक्ट बनाया, उसमें पहला एलिमेंट ऐड किया ऐड, तो यहाँ पर हमने वो देखोगे तो आपने इंटीजर को ऐड किया, नीचे जाओगे तो हमने डेसिमल को ऐड किया, उसके नीचे जाओगे तो स्ट्रिंग को ऐड किया, उसके नीचे जाओगे तो हमने बुलियन को स्टोर किया। समझ गए आप? तो अब चारों वैल्यूज तीन चार पाँच छः नंबर लाइन पे आप देखोगे तो हर बार हमने अलग अलग टाइप की वैल्यू को स्टोर कराया। तो अच्छा, तो सर इसको निकालेंगे तो कैसे निकलेगा? तो जब आप इसको निकालोगे तो जब आप इसमें इंडेक्स नंबर दोगे तो आपको पता होना चाहिए कि भाई जीरो नंबर पे मैंने इंटीजर को स्टोर किया है। तो जब आप इसको निकालोगे और जिस वेरिएबल में स्टोर कराओगे तो उसको आपको करना पड़ेगा टाइप कास्ट। टाइप कास्टिंग वो होती है जिससे कि आप अपने ऑब्जेक्ट को एक पर्टिकुलर टाइप में चेंज कर सकते हो, राइट। और अगर आपने जो वैल्यू स्टोर की उसके दूसरे टाइप का कोई चेंज करने की कोशिश करोगे तो वो टाइप कास्ट एक्सेप्शन देगा। उसी तरह हमने बोला नंबर वन वाले इंडेक्स पे क्या स्टोर था आपका डबल, तो हमने इसको डबल से टाइप कास्ट करा लिया। उसी तरह जो है नंबर टू वाले इंडेक्स पे क्या स्टोर था, नंबर टू वाले इंडेक्स पे राम स्टोर है मतलब स्ट्रिंग, तो यहाँ पर हमने स्ट्रिंग करा लिया। और उसके बाद चाहो तो इन वैल्यूज़ को आप प्रिंट भी करा सकते हो। वेरी गुड सर, ये भी समझ में आ गया। क्या समझ में आ गया आपको? <clears throat> बोले सर ये समझ में आया कि हम चाहें तो, क्योंकि Collection ऑब्जेक्ट का होता है और ऑब्जेक्ट कोई भी टाइप का हो सकता है, इसलिए हम एक Collection के अंदर अलग टाइप के ऑब्जेक्ट स्टोर करा सकते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ये आपको समझ में आ गया। तो चलो इसको सर इसको चला के देख सकते हैं क्या? बिल्कुल चला के देख सकते हैं। वापस हमारे एडिटर पे जाते हैं और इसको चलाने की कोशिश करते हैं। तो अब हमने यहाँ पर एक और प्रोग्राम बना रखा है, the array list two, the array list two. यहाँ देखोगे तो हमने वही कर रखा है आपका कि एड ऐड किया है, एड टेन और टू ट्वेंटी पॉइंट फाइव, और यहाँ पर राम को ऐड किया, टू को ऐड किया। जब निकालो तो सबको टाइप कास्ट कराया, ये देख लीजिए आप। और उसके बाद इनको प्रिंट भी कराया है। उसी तरह यदि हमको यहाँ दूसरे मेथड्स को भी चेक कर लिया हमने कि भाई हमको उसकी वैल्यू चेक करना है कि राम अंदर है कि नहीं, है ना, ये इंडेक्स ऑफ राम का क्या है, इसकी वैल्यू को चेंज करना, ये सारे हमने मेथड्स यहाँ चला रखे हैं। और जब आप इस प्रोग्राम को चलाओगे तो यहाँ जब आप इस प्रोग्राम को चलाओगे तो इस प्रोग्राम को चलते हुए आप देख भी सकते हो कि कहाँ पर क्या क्या वैल्यूज़ को हमने स्टोर किया। आगे बात समझ में आपको आ गई आपको बात समझ? लेट्स गो अहेड, वापस हमारे जो है प्रोग्राम पे चलते हैं। ठीक है सर, ये बात तो समझ में आ गई। अभी Collection के अंदर कितने भी नंबर ऑफ एलिमेंट आप स्टोर करा दो और किसी भी टाइप के ऑब्जेक्ट स्टोर करा दो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और वो ले लेता है, राइट। वेरी गुड, अब आगे चलते हैं।
अब <clears throat> ये बताइए सर कि अब जैसे फॉर लूप के थ्रू हम जो है किसी अरे को सके अरे के सारे एलिमेंट को रीड कर सकते हैं, तो क्या हम किसी Collection के सारे एलिमेंट को वन बाय वन एक्सेस कर सकते हैं? बोले जैसे कि क्या बोलना चाह रहे हैं आप, बता दीजिए थोड़ा। बोले सर ये जैसे सिख कबाब है या सिख हाँ, जो है पनीर टिक्का है, तो उसमें सिख के अंदर पहला टिक्का निकाल के खाएंगे, फिर दूसरा टिक्का निकाल के खाएंगे, फिर तीसरा टिक्का निकाल के खाएंगे, जब चौथा खाएंगे, जब तक कि उसके अंदर टिक्के उसमें एक एक करके निकाल के खाते रहेंगे। क्या उसी तरह हम जो अरे list के अंदर यदि आपने थाउजेंड्स ऑफ जो थाउजेंड्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स स्टोर करा रखे हैं या बहुत सारे आपने एलिमेंट स्टोर करा रखे हैं, सबको एक साथ वन बाय वन हम उसको एक्सेस कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपके पास हर Collection के अंदर, हर एक Collection की बात नहीं कर रहा हूँ, हर Collection के अंदर, अभी Collection की और भी classes आएंगी जिसकी बात हम करने वाले हैं। हर Collection के अंदर एक Iterator करके स्पेशल ऑब्जेक्ट होता है जो उसके Iterator मेथड से हमें प्राप्त होता है, उसके Iterator मेथड से हमें प्राप्त होता है Iterator टाइप का ऑब्जेक्ट। जब भी किसी Collection के सारे एलिमेंट को सिक्वेंशियली वन बाय वन आपको रीड करना हो तो उसके लिए हमारे पास Iterator ऑब्जेक्ट अवेलेबल होता है जो Iterator मेथड से मिल जाता है। और इस Iterator ऑब्जेक्ट के अंदर जो ईट करके आपको दिख रहा है उसके अंदर दो मेथड पाए जाते हैं, हैज़ नेक्स्ट जो ये चेक करता है कि इस list में कोई मौजूद है क्या, इस Collection में कोई एलिमेंट है क्या, होगा तो बोलेगा यस, अदरवाइज फॉल्स बोलेगा। तो ये हमने वाइल लूप चलाया, इसका मतलब ये तब तक चलता रहेगा जब तक कि उसके अंदर कोई ना कोई एलिमेंट होगा। और जब भी डॉट नेक्स्ट करेंगे तो वो जो भी अवेलेबल आपका एलिमेंट होगा उसको रीड करके लाएगा, फेच करके लाएगा और इंडेक्स नंबर आगे की तरफ फॉरवर्ड कर देगा। फिर इस तरीके से आप चेक करते रहोगे हैज़ नेक्स्ट मतलब आगे कोई मौजूद है क्या, तो अगर अगला वाला एलिमेंट लिया, मौजूद है तो अगला वाला एलिमेंट लिया, और जब तक उसको अगले वाले एलिमेंट मिलते रहेंगे वाइल लूप चलता रहेगा और सारे के सारे जो है एलिमेंट्स को प्रिंट कर देंगे। समझ गए आप? चला के देख लोगे इसको। वेरी गुड सर, ये चला लेंगे, Iterator बहुत अच्छा है। तो ये सारे Collection में मिलेगा? हाँ बोलिए, सारे Collection में मिलेगा। जो जो Collection classes हम आगे पढ़ने वाले हैं सबके अंदर आपको Iterator मिलेगा ही मिलेगा, जिसके थ्रू आप सारे के सारे एलिमेंट्स को सिक्वेंशियली रीड कर सकते हो। वेरी गुड सर, <clears throat> ठीक है सर, ये समझ में आ गया। तो अब इसका कोई एग्जाम्पल बोले, हाँ इसका एग्जाम्पल भी देख सकते हैं चाहे तो। इसमें हमने यहाँ पर देखो ये ये टेस्ट अरे टू मेरा प्रोग्राम है, इसके अंदर हमने वाइल लूप के थ्रू सबको रीड किया है। आप इसको चला के देखना तो नीचे आपको सारे के सारे एलिमेंट रीड करके बता देगा। ठीक है सर, तो ये कोड कहाँ मिलेगा? तो ये कोड मैंने गिट पे अपलोड कर दिया और उसकी लिंक मैंने नीचे जो comment बॉक्स में दे रखी है वहाँ से आप चाह के जाके गिट रिपोजिटरी से आप चाहो तो सारे के सारे कोड कॉपी कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। Very good, let's go ahead. <clears throat> तो अब ये आ गया आपको समझ कि भाई Collection क्या होता है, Collection के सारे एलिमेंट्स को आप रीड कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो Collection, लेकिन आपको एक बात और बता दूं दोस्तों, <clears throat> इस Iterator को यदि आप यूज़ करोगे तो इसमें एक स्पेशल condition होती है, वो कहलाती है Fail Fast condition. कौन सी condition कहलाती है? Fail fast condition. Fail fast condition बोलती है कि एक बार यदि जैसे हमने लाइन नंबर वन पे Iterator को क्रिएट कर लिया है, तो अब आप अगर Iterator को क्रिएट एक बार कर लिया है तो अब उसके Collection के किसी भी एलिमेंट को आप रिमूव, ऐड या अपडेट नहीं कर सकते। यदि आप करने की कोशिश करोगे तो ये एक एक्सेप्शन थ्रो करता है, उसका नाम होता है कॉन्करेंट मॉडिफिकेशन एक्सेप्शन। <clears throat> समझ गए? नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं। तो अब हम ये बोलता है, ये बोलता है आपका Collection बोलता है कि एक बार किसी Collection का आपने Iterator क्रिएट कर लिया और उसके बाद फिर यदि आप Collection की किसी मेथड के थ्रू किसी एलिमेंट को ऐड करोगे, अपडेट करोगे, डिलीट करोगे तो वो कर नहीं सकते। करोगे तो कौन सा एक्सेप्शन मिलेगा आपको? आपको जो है एक्सेप्शन मिलने वाला है कॉन्करेंट मॉडिफिकेशन एक्सेप्शन, राइट। तो जब तक अब आपका Iterator खत्म नहीं हो जाता, यहाँ तक यहाँ हमने Iterator चालू किया, यहाँ पर Iterator खत्म हो गया, तो जैसे ही Iterator खत्म हो जाएगा उसके बाद फिर आप चाहो तो किसी भी Collection का रिमूव, एड, अपडेट कॉल कर सकते हो। लेकिन जब तक Iterator पूरा खत्म नहीं होगा, जब तक आप किसी भी Collection के मेथड को यूज़ करके नया एलिमेंट ना तो ऐड कर सकते हो, पुराना एलिमेंट ना तो डिलीट कर सकते हो और ना ही किसी पुराने एलिमेंट को मॉडिफाई कर सकते हो। समझ गए आप बात को? अगर ऐसा करोगे तो वो कंकरेंट मॉडिफिकेशन एक्सेप्शन देगा और ये इस तरीके से जो कंडीशन चेक करता है, ये कंडीशन कहलाती है Fail Fast, ये कंडीशन कहलाती है Fail Fast. लेकिन इसका एक एक्सेप्शन होता है कि Iterator ऑब्जेक्ट के अंदर खुद एक रिमूव मेथड होता है, Iterator ऑब्जेक्ट के अंदर खुद एक रिमूव मेथड होता है। तो अगर आपको किसी एलिमेंट को रिमूव करना है Iterator क्रिएट करने के बाद, तो आप रिमूव कर सकते हो, लेकिन यूज़ करोगे सिर्फ Iterator का रिमूव मेथड, Iterator का रिमूव मेथड यूज़ करोगे आप, है ना, आप सीधे उसको कॉल नहीं कर सकते। समझ गए आप? तो ये कहलाती है उसकी Fail Fast condition, ये आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है सर, ये समझ में आ गया। अब आगे क्या है, और भी कोई कलेक्शंस होते हैं क्या, ये भी बता दीजिए सर। बोला हाँ होते हैं Collection. तो ये अलग अलग कलेक्शंस क्यों होते हैं? इसलिए अलग अलग कलेक्शंस होते हैं क्योंकि आपके पास अलग अलग टाइप का डेटा होता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें, जितने टाइप का डेटा होता है उस उतने टाइप के हमारे पास कलेक्शंस होते हैं। बोले जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, तो अभी देख लेते हैं हम क्या एग्जाम्पल है। अब जैसे आपने देखा होगा <clears throat> जैसे कि हमारी list है, अभी हमने देखी, इसमें आप चाहो तो one two four five seven three three duplicate element आ गया, four five four four duplicate element आ गया। तो ऐसी भी list हो सकती है जिसके अंदर आप चाहो तो डुप्लीकेट एलिमेंट्स को स्टोर करा सकते हो। या ऐसी भी list हो सकती है जैसे कि Set. कभी आपने मैथमेटिक्स पढ़ा होगा, मैथमेटिक्स में एक Set करके कॉन्सेप्ट आता है, वो बोलता है जब भी स्टोर करोगे तो क्या एलिमेंट होंगे, वो सारे के सारे यूनिक होंगे। इसका मतलब इसमें कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं हो सकती है। समझ गए आप? तो ये इस टाइप का आपकी Collection हो सकता है जिसमें कभी भी कोई डुप्लीकेट एलिमेंट नहीं होगी। या फिर हमने पढ़ा होगा Queue, तो Queue बोलता है कि कितने भी एलिमेंट इसके अंदर होंगे, लेकिन जो एलिमेंट पहले अंदर घुसेगा वो एलिमेंट पहले बाहर निकलेगा, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ये कहलाता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। कभी भी आपने जो है सिनेमा घर की टिकट ली होगी, जिस जिस ऑर्डर में आप खड़े होंगे उसी ऑर्डर में आपको टिकट मिलेगा। समझ गए आप, राइट। इसी के अलावा कोई और भी Collection होता है, वो Collection बोलता है कि जब भी मैं स्टोर करूंगा तो की वैल्यू पेयर को स्टोर करूंगा। की वैल्यू पेयर को स्टोर करोगे मतलब कि अब यहाँ पर जैसे कि हमने यहाँ स्टोर किया है, जैसे रोल नंबर आर जीरो वन किसका भैया, राम का है। आर ये आर जीरो टू किसका भैया, श्याम का है। आर जीरो थ्री रोल नंबर किसका है, आपका जय का है। आर जीरो फोर किसका है, बोले विजय का है। तो यहाँ जब आपकी की वैल्यू की वैल्यू पेयर करके स्टोर कराते हो, एक Collection बनाते हो, तो वो कहलाते हैं आपके Map, वो कहलाते हैं आपके Map. इस बात का विशेष ध्यान रखिए। तो Map कैसे बनाते हैं, Queue कैसे बनाते हैं, Set कैसे बनाते हैं, इसकी भी, भी बात करते हैं। ठीक है, चले आगे, चलिए सर आप आगे चलते हैं। ठीक है, तो अब अगर आपको जो है यूनिक एलिमेंट मतलब Set बनाना हो तो यहाँ एक स्पेशल क्लास पाई जाती है जिसका नाम होता है हैश Set. जिसका नाम क्या होता है, हैश Set. उसका ऑब्जेक्ट बना लो और उसका ऑब्जेक्ट बनाने के बाद उसको मेमोरी एलोकेट कर लो। इसमें भी आपको एलिमेंट को ऐड करना है तो dot eight dot eight dot eight जितने चाहो उतने एलिमेंट्स को आप ऐड कर सकते हो। और ऐड करने के बाद कभी आपको पता लगाना भी कोई कोई इसमें एलिमेंट मौजूद है क्या है तो कंटेंट्स पता लगा सकते हो।
इसमें भी पता लगाना है अभी कि इसकी साइज़ कितनी है, तो डॉट साइज़ करके मेथड उसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फिर आपको सारे एलिमेंट को इसमें से प्रिंट कराना है तो वही Iterator निकाल लो और उसका वो हैज़ नेक्स्ट वाला मेथड कॉल करो एंड नेक्स्ट वाला मेथड कॉल करो और इसके थ्रू वाइल लूप लगा के आप इस सेट के सारे एलिमेंट्स को निकाल के प्रिंट करा सकते हो, या कहीं प्रोसेस करना है दूसरे काम में तो प्रोसेस कर सकते हो। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, जब भी हम सेट की बात करेंगे, जब भी हम सेट की बात करेंगे तो उसमें यूनिक एलिमेंट होंगे, जैसे कि आपके फिंगरप्रिंट, वो हमेशा यूनिक होता है, कभी भी आपका डुप्लीकेट नहीं होगा। आगे आपको बात समझ में? <clears throat> ठीक है, ठीक है सर, तो इसको चला के देखें, बिल्कुल चला के देखते हैं। चलते हैं वापस हमारे पास, हमारे पास ये टेस्ट सेट, टेस्ट सेट करके मैंने एक मेथड बना, एक क्लास बना रखी और ये मेन मेथड है उसके अंदर ये हैश सेट करके हमने ऑब्जेक्ट बना रखा है, उसमें वही सारे के सारे एडिट करके एलिमेंट स्टोर करा रखे हैं, उसमें किसी एलिमेंट को चेक करना तो चेक करा रखा है, उसके बाद Iterator क्रिएट करके हमने सारे एलिमेंट को प्रिंट करा रखा है। आप चाहो तो इस प्रोग्राम को चला के देख सकते हो, रन इज जावा एप्लीकेशन चला के देखोगे तो ये सारे के सारे नीचे बॉटम में इसके कंसोल के ऊपर सारी जो है वैल्यूज़ को प्रिंट करके बता देगा कि भाई आपने क्या क्या वैल्यूज़ को स्टोर किया था। आगे आपको बात समझ में? <clears throat> ठीक है, तो सर ये बताइए आप लिस्ट और सेट में क्या डिफरेंस होता है? तो लिस्ट बोलती है कि मैं डुप्लीकेट एलिमेंट को स्टोर कर सकती हूँ, सेट बोलता है मैं सिर्फ यूनिक एलिमेंट को स्टोर कर सकता हूँ। समझ गए आप? वेरी गुड। अब और आगे चलते हैं अपन, अब और आगे चलते हैं तो कहाँ चलें, लेट्स सी. अब हम देखते हैं queue. No need to say queue क्या होता है। क्यू ये बोलता है कि क्यू में जो पहले आएगा वो पहले निकलेगा, जो जो भी नया एलिमेंट आने वाला है, नया नया जो सदस्य आने वाला है तो क्यू के लास्ट में ऐड होगा, ये बात का विशेष ध्यान रखें आप, राइट। तो अब यहाँ अगर आपको क्यू बनाना है तो क्यू कैसे बनाओगे, तो यहाँ पर हमारे पास एक और स्पेशल क्लास होती है जिसका नाम होता है लिंक्ड लिस्ट। क्या नाम होता है अभी इसका? लिंक्ड लिस्ट। पहले हमने अरे लिस्ट देखी थी, फिर हमने जो है सेट देखा, हैश सेट देखा, ये तीसरी क्लास है लिंक्ड लिस्ट। इस लिंक्ड लिस्ट के अंदर आपको ऑब्जेक्ट को मेमोरी एलोकेट करना कर दो। अब इसमें यदि कोई नया एलिमेंट ऐड करना है, क्योंकि क्यू के अंदर कभी भी कोई नया एलिमेंट ऐड होगा तो पीछे ऐड होगा, उस क्यू के सबसे लास्ट में जाके ऐड होगा। तो इसके अंदर स्पेशल मेथड होता है ऐसे ऑफर, जिसके थ्रू आप जो है किसी भी एलिमेंट को ऐड कर सकते हो। फिर ऑफर, फिर ऑफर, फिर ऑफर, राम श्याम जय विजय, तो राम सबसे पहले ऐड होगा, फिर श्याम ऐड होगा, फिर जय ऐड होगा, फिर आपका विजय ऐड होगा, फिर और आप आगे ऐसे ऐड करते जाओ तो क्यू आपका बन जाएगा। अब क्यू में से जब आपको बाहर निकालना है किसी एलिमेंट को, तो किसी एलिमेंट को बाहर निकालना है तो उसके अंदर फिर आपके पास होता है एक होता है पिक, एक पिक मेथड होता है। पिक मेथड सिर्फ ये करता है कि चेक करके बता देगा भी सबसे आगे कौन खड़ा, बोले राम, लेकिन उसको क्यू से रिमूव नहीं करेगा। समझ गए आप? पिक क्या करने वाला है, पिक ये करने वाला है सिर्फ चेक करके बताएगा भी सबसे आगे कौन खड़ा, बोले पिक जो है राम खड़ा है, राइट। लेकिन उसका एक और मेथड होता है पोल। जैसे ही आप पोल को कॉल करोगे तो वो जो है सबसे टॉप वाले एलिमेंट को बाहर निकाल के आपको दे देगा और उसको क्यू में से बाहर निकाल देगा। फिर दूसरी बार पोल करोगे तो दूसरे एलिमेंट को रिमूव करेगा, तीसरी बार कॉल करोगे तीसरे को रिमूव कर देगा। इस तरीके से क्यू को छोटा करना चालू कर देगा। समझ गए आप? तो पोल और पिक इज क्लियर कि पोल के अंदर आपका जो है एलिमेंट बाहर निकाल देगा और क्यू को छोटा कर देगा। पिक सिर्फ जो है जो अभी टॉप पे कौन खड़ा है, किसका नंबर है, उसका नाम आपको बता देगा, उस ऑब्जेक्ट को दे देगा, लेकिन वो कभी भी उसको क्यू से रिमूव नहीं करने वाला है। समझिए दोस्तों, समझ आया आपको क्यू है ना? तो क्यू बनाना है तो आप क्लास यूज़ करोगे लिंक लिस्ट, ठीक है। अब आपकी इच्छा होगी कि इसको भी चला के देख लें, इसको भी चला के देख लेते हैं। वापस चलते हैं हमारे जो है एक्लिप्स एडिटर के ऊपर, वहाँ हमने बना रखा टेस्ट क्यू। ये टेस्ट क्यू है और ये सारा कोड मैंने गिटहब पे अपलोड कर रखा है और गिटहब की लिंक मैंने नीचे कमेंट बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से आप अपने कोड को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम गए तो यहाँ हमने देखा लिंक लिस्ट, ये रही लिंक लिस्ट। ठीक है, इसके अंदर जितने एलिमेंट ऐड करना है ये ऑफर ऑफर करके ऐड कर दो, राम श्याम जय विजय, और इसको पिक करके देख लो। पिक करके देखोगे तो वो कभी भी अरे का साइज़ छोटा नहीं होगा। फिर अगर फिर भी अगर आप चाहो तो यहाँ पर आप चाहो तो क्यू का साइज़ भी चेक कर सकते हो। हर Collection के अंदर साइज़ मेथड पाया जाता है, ये बात का ध्यान रखें आप। हर Collection के अंदर जो है साइज़ मेथड पाया जाता है, उस साइज़ से आप पता लगा सकते हो कि इसके अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है, इसके अंदर आपके कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है। समझ गए आप? ठीक है, तो ये साइज़ भी बता दिया। पिक करके देख लो कौन सा एलिमेंट है, और पोल पोल करके देखोगे तो वो सारे के सारे एलिमेंट एक एक करके फेच करना चालू कर देगा, उनको रिमूव भी कर देगा। जाओ एप्लीकेशन देख लीजिए आप, ये देखिए आप, ये नंबर चार जो है, नंबर चार आपके एलिमेंट है, हमने साइज़ का पता लगाया। पिक मतलब कौन अभी टॉप पे कौन है, राम। उसके बाद पोल करना चालू किया तो पहले राम निकाला, श्याम निकाला, जय निकाला, विजय निकाला, जैसे जैसे आप निकालते रहोगे आगे गाड़ी बढ़ती रहेगी। ठीक है दोस्तों, समझ में आया आपको? ठीक है सर, समझ में आ गया। चलें तो अब आपको समझ में आ गया लिस्ट क्या होती है, सेट क्या होता है, क्यू क्या होता है। अब और चलते हैं हम, एक और यहाँ पर स्पेशल Collection होता है स्टेक। भाई क्या स्टेक क्या होता है सर, ये भी बता दो, ये क्या होता है स्टेक बताओ। तो अब जैसे स्टेक मतलब ये है, जैसे ये पराठे देख रहे होंगे आप, समझ गए आप, मुंह में पानी आ रहा, बड़ा अच्छी पिक्चर है। तो अब यहाँ पर जो है पराठे जब भी आप उठाओगे तो जो सबसे लास्ट में आपने पराठा ऊपर रखा होगा उसी पराठे को सबसे पहले निकालोगे। इसका मतलब क्या है, लास्ट इन और फर्स्ट आउट। जब ऐसी कोई सिचुएशन होती है कि आपके पास Collection है और उसमें से जो सबसे आखिरी में आएगा उसी को सबसे पहले बाहर निकाला जाएगा, इस तरीके के यदि आपको एल्गोरिथम चाहिए last in first out, last in first out, वो कहलाते हैं स्टैक। और अगर आपको स्टैक को यूज़ करना है तो इसमें एक क्लास पाई जाती है, उसका नाम ही होता है स्टैक। समझ गए आप, उसका नाम ही होता है स्टैक। और जब भी उसके अंदर किसी एलिमेंट को ऐड करना है तो इसके अंदर मेथड होता है पुश। पुश करते जाओ तो एक के ऊपर एक के ऊपर जो पराठा है ना, पहले मम्मी ने पहला पराठा बनाया, फिर दूसरा पराठा, फिर तीसरा पराठा, चौथा पराठा, पांचवा पराठा, आप आए भी मेरे को दो पराठा खाने को दो, तो सबसे जो टॉप पे आया उसको सबसे पहले अपने निकाल दिया। समझ गए आप? तो उसके लिए जब आपको रखना है तो पुश यूज़ करोगे और निकालना है तो आप यूज़ करोगे पॉप। इज इट क्लियर? समझ आ गया आपको? ठीक है, तो दिस वाज द स्टैक. ठीक है, तो अब हमने ये देखा Collection <clears throat> के अंदर मल्टीपल classes है। क्यों मल्टीपल classes है? क्योंकि हमारे पास Collection को मैनेज करने के तरीके अलग अलग होते हैं, जैसे list, duplicate element, set, unique element, queue मतलब फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, और जो है स्टेक बोलता है जो लास्ट इन है वही फर्स्ट आउट होगा। समझ गए आप बॉस? समझ गए दोस्तों? ठीक है, राइट। चलते हैं और आगे चलते हैं। तो अभी हमने ये देखे Collection. तो अब आपके मन में आ रहा होगा सर और कुछ, बोला हाँ और भी Collection होता है, जैसे कि Map. अभी हमने बात की थी की वैल्यू पेयर्स। ठीक है, रियल लाइफ में भी आपने देखा होगा, जब भी अगर आपको नई सिम का कनेक्शन लेना है या आपको ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना है या आपको बैंक अकाउंट ओपन करना है या कुछ भी करना है तो अपना आधार कार्ड नंबर आपको देना पड़ेगा। आधार कार्ड नंबर जैसे ही वहाँ लगाते हो देते हो आप, तो वो आपकी डिटेल ऑटोमेटिक जो है वो सर्वर से फेच करके ले आएगा। की के साथ आपकी जो है पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मैप्ड है, राइट। उसी तरह इनकम टैक्स डिपार्टमेंट होता है, वो उसको पैन कार्ड नंबर चाहिए रहता है। जब भी कोई ट्रांजेक्शन करते हो, जब भी आपको इनकम टैक्स रिटर्न जमा कराना है तो पैन कार्ड नंबर दो, उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन वो लेके आ जाएगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, राइट। उसी तरह आपका ड्राइविंग लाइसेंस होता है, कभी आप कहीं ठोक ठाक दोगे, कहीं चालान वालान बन जाएगा, कहीं इधर उधर गाड़ी लेके जाओगे, फट से आपके लाइसेंस नंबर से पता लग जाता है अभी ये कितने चालान बने, ज़्यादा चालान बनवाओगे आजकल तो लाइसेंस कैंसिल भी हो जाता है, राइट। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन जिसमें की और वैल्यू पेयर का कॉम्बिनेशन होता है, की के अगेंस्ट में किसी ऑब्जेक्ट की इन्फॉर्मेशन रखी जाती है, वो कहलाते हैं आपके Map, वो कहलाते हैं आपके Map. बोले ठीक है सर, तो Map बनाओगे कैसे, इसकी भी कोई क्लास होती है क्या? बोले यस, इसकी भी क्लास होती है। इस क्लास का नाम होता है हैश Map. क्या नाम होता है अभी क्लास का? Hash Map. इसको मेमोरी एलोकेट करो। अब इसके अंदर जब भी स्टोर कराओगे तो इसका मेथड होता है पुट, और पुट के अंदर जब भी आप स्टोर कराओगे तो की वैल्यू पेयर दोगे, राइट। की may be an object और value can be any object, कोई भी ऑब्जेक्ट आप रखो। तो हमने यहाँ पर स्ट्रिंग रखा आर जीरो वन और Ram, R zero two Shyam, R zero three Jai, R zero four Vijay. इसका मतलब ये रोल नंबर है, रोल नंबर वन टू थ्री फोर, और सबके जो किस किस के भी राम श्याम जय विजय, इस तरीके से आप रख सकते हैं, ठीक है। तो टेक्निकली यदि आप देखोगे तो जो Map होता है उसके अंदर दो जो है आपके कॉलम होंगे, एक होगा Set जिसके अंदर सारी यूनिक वैल्यूज होंगी, दूसरे होगी List जिसके अंदर आपकी डुप्लीकेट वैल्यूज हो सकती है। जैसे आर फाइव होगा तो आर फाइव जिसका रोल नंबर होगा उसका नाम भी राम हो सकता है, आर वन वाले का भी नाम राम हो सकता है, जैसे मल्टीपल राम हो सकते हैं, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, हर व्यक्ति अपने बच्चे का नाम राम रख सकता है, उसमें कोई दिक्कत थोड़ी, राइट। तो अब यहाँ पर जब भी आप वैल्यू रखोगे तो की वैल्यू पेयर के फॉर्म में रखोगे और मेथड यूज़ करोगे पुट, लेकिन जब आप उसको निकालोगे तो निकालोगे तो यहाँ पास करोगे आप गेट, यहाँ यूज़ करोगे गेट मेथड, उसमें पास करोगे की, की पास करोगे जैसे आर जीरो थ्री, तो जो वैल्यू बाहर आएगी वो वैल्यू बाहर आने वाली है आपकी उसकी वैल्यू। तो आर जीरो थ्री पे कौन है भैया, जय, तो यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है आपका system dot out dot println map dot get R zero three, तो यहाँ प्रिंट होगा आपका जय, राइट, ठीक है। तो आपको लग रहा होगा इसको भी चला के देखें, तो इसको भी चला के देख लेते हैं। लेट्स सी, टेस्ट Map करके क्लास है यहाँ पर, ये टेस्ट Map क्लास है और यहाँ मेन मेथड है, उसके अंदर जाओ और यहाँ पर हैश Map का ऑब्जेक्ट बनाया या पुट पुट करके हमने वैल्यूज़ को स्टोर करा दिया, उसके बाद उसमें से निकालना तो निकाल लिया और ये, ये आर जीरो थ्री निकाल लिया, आर जीरो गेट करके आर जीरो थ्री यहाँ निकाला है, तो आप देखोगे तो वहाँ पर आपको प्रिंट प्रिंट कर देगा, ये देख भी लेते हैं। यहाँ पर <clears throat> जय को प्रिंट करा दिया उसमें। उसके नीचे फिर ये बोलता है कि कभी आपको ऐसा ज़रूरत लग जाए कि इस Map के अंदर के जो सारी की है वो बाहर निकालना है, तो यहाँ पर एक मेथड मिलता है जिसका नाम होता है की Set, जिसकी मदद से आप सिर्फ की वाला कॉलम बाहर निकाल लोगे, समझ गए आप। तो that's a set, that's a set है, ध्यान रखना, क्योंकि Set के अंदर सारी यूनिक वैल्यूज़ होती हैं। उसी तरह आपको लगता है कि नहीं इस Map का जो वैल्यू वाला पोर्शन है वो मेरे को बाहर निकालना है, वो बाहर निकाल लो, तो उसको Collection में स्टोर करा लो, इसमें सारी वैल्यूज़ मिल जाएंगी आपको। और सारी कीज़ को प्रिंट कराना तो Iterator निकाल के सारी कीज़ को प्रिंट करा लो, और वैल्यूज़ को प्रिंट कराना तो सारी वैल्यूज़ को प्रिंट करा सकते हो, समझ गए आप। इसका मैंने एग्जांपल यहाँ दे रखा है ऑलरेडी। ये इसी जो टेस्ट Map वाला मेथड, टेस्ट Map वाला क्लास है उसके अंदर हमने इसमें की Set निकाला है और उसको प्रिंट करा के यहाँ देखा है। ये आपका की Set निकाल लिया हमने, की Set Iterator निकाला उसको प्रिंट करा लिया, इसी तरह वैल्यूज़ को निकाला उसको प्रिंट करा लिया। इस प्रोग्राम को चला के देख लीजिए, किट से डाउनलोड कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे आपको समझ में कि Collection क्या होता है। तो Collection के अलग अलग तरीके हमने देखे, Collection का तरीका देखा List और Set और Queue और स्टेक, और अब हमने की वैल्यू पेयर की बात की तो हमने यहाँ देख लिया Map. आ गया दोस्तों समझ में आपको।
ठीक है सर, समझ में आ गया। लेकिन सर ये बताओ, <clears throat> अभी आप बोल रहे हो, सर ये बताओ, अभी आप बोल रहे हो कि ये सारे Collection ऑब्जेक्ट को स्टोर करेंगे, लेकिन आपने ऑब्जेक्ट को स्टोर करना हो तो ठीक है, लेकिन यहाँ तो आपने स्टोर किया इंटीजर फ्लोट डबल बुलियन, और इंट फ्लोट डबल बुलियन जो होते हैं वो तो आपके जो इंट फ्लोट डबल बुलियन ये सारे के सारे ये तो प्रिमिटिव डेटा होता है, ये कोई ऑब्जेक्ट थोड़ी ना होते। सर समझे ना आप मैं क्या पूछ रहा हूँ? समझ गया बेटा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन पकड़ा है आपने, पकड़े तो सही है आप, कि यहाँ पर जो हमने स्टोर किया है वो इंटीजर फ्लोट डबल बुलियन ये प्रिमिटिव डेटा होता है। प्रिमिटिव मतलब पुराना सुनाना, जो पुरानी लैंग्वेजेस में भी यूज़ होता है, ये ऑब्जेक्ट नहीं होते हैं। तो अब आपने बोला है सर कि ये जो प्रिमिटिव डेटा है ये तो इसको आपने Collection में कैसे स्टोर करा लिया? Collection तो सारे के सारे ऑब्जेक्ट स्टोर कराता है, राइट। तो ठीक है बेटा, क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपने बड़ा अच्छा पूछा, मैं इसको बता भी देता हूँ कि अब इंट फ्लोट डबल बुलियन इस सारे के सारे हमारे जो है प्रिमिटिव डेटा होते हैं, जैसे बाइट होता है, शॉर्ट होता है, इंट होता है, लॉन्ग होता है, फ्लोट होता है, डबल होता है, करेक्टर होता है, बुलियन होता है। तो अब <clears throat> जावा को पता है कि Collection में मुझे सारे ऑब्जेक्ट ही स्टोर कराना है और मैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज हूँ, तो अल्टीमेटली उसको ऑब्जेक्ट तो बनाना ही पड़ेगा। तो उसके लिए उसने हर हर प्रिमिटिव डेटा के इक्विवेलेंट एक क्लास दे रखी है, जैसे बाइट के लिए बाइट और शॉर्ट के लिए शॉर्ट, इंटीजर के लिए इंटीजर। ये देखना भी केस सेंसिटिव होता है, इधर आई स्मॉल है, इधर आई कैपिटल है, हाँ ध्यान रखना ये। लॉन्ग के लिए लॉन्ग, फ्लोट के लिए फ्लोट, डबल के लिए डबल, करेक्टर के लिए करेक्टर और बुलियन के लिए बुलियन। तो आप चाहो तो इन प्रिमिटिव डेटा को इन प्रिमिटिव डेटा को आप इन क्लासेस की मदद से ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। अब क्योंकि इनको इन प्रिमिटिव डेटा को आप ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करते हो, इसलिए रेपर classes कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं आपकी? रेपर classes कहलाती हैं। जैसे कि चॉकलेट, अब ये चॉकलेट को अगर आपको गिफ्ट आइटम बनाना हो तो उसको रेपर में पैक कर दोगे आप। तो अगर आपने उसको रेपर में पैक कर दिया तो गिफ्ट आइटम बन गया, तो चॉकलेट क्या बन गया, आपका गिफ्ट बन गया। उसी तरह यदि आप प्रिमिटिव डेटा यूज़ करोगे, उसको इन classes की मदद से ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करोगे तो उस पर रेपर चढ़ा दिया आपने, वो पर रेपर चढ़ा दोगे तो वो बन जाएगा ऑब्जेक्ट। तो क्योंकि ये रेपर चढ़ा के आप ऑब्जेक्ट बना रहे हो, इसलिए कहलाती है रैपर classes. क्या कहलाएंगी आपकी रेपर classes. कैसे बनाओगे आप? जैसे कि इंटीजर क्लास है और न्यू इंटीजर हमने मेमोरी लोकेट की है और इसके अंदर क्या पास कर दिया, दस। दस क्या है हमारा इंटीजर वैल्यू, उसके ऊपर उसके कंस्ट्रक्टर में पास कर दिया, उसको हमने रैप कर दिया। रैप करने के बाद क्या बन गया वो इंटीजर का ऑब्जेक्ट, जिसको आप चाहो तो कहीं भी स्टोर करा सकते हो। ठीक है सर। और दूसरे कैसे करेंगे, तो दूसरे भी कर सकते हो। देखो यहाँ पर जैसे कि हमने यहाँ पर बोला है कि डबल डी ये हमारा प्रिमिटिव डेटा है 5.5, इसको कभी आपको डबल ऑब्जेक्ट में बनाना तो उसके कंस्ट्रक्टर में डी पास कर दो तो ये आपका बन जाएगा, आपका <clears throat> रैपिंग हो जाएगी इसकी। उसको अनरैप करना है वापस, अगर आपके पास ऑब्जेक्ट से जो है वापस प्रिमिटिव डेटा में कन्वर्ट करना है तो ओ डॉट डबल वैल्यू करके मेथड होता है, उससे आप वापस जो है प्रिमिटिव डेटा में कन्वर्ट कर लोगे। उसी तरह कैरेक्टर सी दिख रहा होगा आपको यहाँ, कैरेक्टर सी हमारा प्रिमिटिव डेटा है, सी को पास करके आप चाहो तो रैपर लगा के इसका ऑब्जेक्ट बना लो। इसका उल्टा करना तो कैरेक्टर वैल्यू करोगे तो उसको वापस जो है आप प्रिमिटिव डेटा में कन्वर्ट कर सकते हो। उसी तरह आपके पास बुलियन बी है जिसमें ट्रू वैल्यू है, इसको ऑब्जेक्ट में बनाना है तो ऑब्जेक्ट बुलियन क्लास का यूज़ कर लो, और उसको वापस प्रिमिटिव में कन्वर्ट करना है तो उसके अंदर बुलियन वैल्यू बी वन में यूज़ कर सकते हो। ठीक है सर।
वेरी गुड सर, <clears throat> ये तो आपने सही बताया कि भाई ठीक है कि प्रिमिटिव डेटा को हम चाहे तो ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं और ऑब्जेक्ट को चाहे तो प्रिमिटिव डेटा में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये तो बात समझ में आ गई। लेकिन सर Collection में ऐसा थोड़ी ना किया आपने, आप तो यहाँ तो बता रहे हो Collection में ऐसा कहाँ किया आपने, तो सीधे प्रिमिटिव डेटा पास कर दिया, राइट। वहाँ आपने object to primitive, primitive to object कहाँ किया आपने, वो तो आपने किया ही नहीं। ठीक है बेटा, ये तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आपने बड़ा अच्छा आपका ऑब्जर्वेशन है, तो इसको भी देखते हैं। तो अब यहाँ पर जावा आपको फैसिलिटेट करता है कि कभी भी अगर आप चाहो तो प्रिमिटिव ऑब्जेक्ट को, ये प्रिमिटिव डेटा को आप चाहो तो उसके रिस्पेक्टिव ऑब्जेक्ट में असाइन कर दो। तो जब आप अपने प्रिमिटिव डेटा को उसके रिस्पेक्टिव ऑब्जेक्ट में असाइन करते हो तो वो ऑटोमेटिक उसका जो है रैपर क्लास के थ्रू उसका ऑब्जेक्ट बना लेता है। ये कहलाती है Autoboxing. या क्या कहलाएगी आपकी Autoboxing. कब कहलाएगी Autoboxing? जब आप किसी भी प्रिमिटिव डेटा को उसके रिस्पेक्टिव ऑब्जेक्ट में असाइन करोगे तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा आपका, आपका प्रिमिटिव डेटा कन्वर्ट हो जाएगा ऑब्जेक्ट में। इसी का जो आप चाहो तो रिवर्स भी कर सकते हो। यदि आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे कि ये मेरे पास ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट को यदि मैं उसके primitive respective primitive data type में असाइन करूँगा तो ऑटोमेटिक क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट कन्वर्ट हो जाएगा प्रिमिटिव डेटा में। ये जब ऑटोमेटिक होता है तो ये कहलाती है Unboxing. क्या कहलाएगी आपकी ये भैया? Unboxing. इसको बोलते हैं हम Autoboxing, इसको बोलते हैं auto unboxing. This concept is called auto boxing, this concept is called auto unboxing. समझ आ गया आपको? तो जब आप Collection में कोई वैल्यू को इंसर्ट करते हो, जब आप किसी Collection के अंदर आप जो है अपना प्रिमिटिव डेटा इंसर्ट करते हो तो इंटरनली खुद ही उसको रैपर क्लास के थ्रू जो है ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर देता है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होती। समझ गए? तो जब आपको लग रहा है कि भाई मैंने कुछ कन्वर्जन नहीं किया है, तो कन्वर्जन मैंने नहीं किया है लेकिन उसने ऑटोमेटिक कर लिया है, तो जो प्रिमिटिव को ऑटोमेटिक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करता है तो वो कहलाती है आपकी बॉक्सिंग। ये आपका बॉक्सिंग का सिंबल है। और जब उसको वापस जो है वो प्रिमिटिव में कन्वर्ट कर लेगा आपके ऑब्जेक्ट को तो क्या बन जाएगी वो ऑटो Unboxing. तो ये फैसिलिटी आपको जो है जावा खुद देता है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। समझ में बड़ा ये दो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको? ठीक है, वेरी गुड। ठीक है सर, अब आपके मन में आ रहा हो क्वेश्चन, बोले सर इसमें और भी classes होती हैं, और आपने तो बता दी है, आपने बताया अभी अरे list बताया, आपने हैश Set बताया, हैश Map बता दिया, आपने स्टेक बता दिया, इसके अलावा और भी classes होती हैं। और हाँ होती हैं ना, इसके अलावा hash set, tree set, array list, vector, link list, hash map, tree map और हैश टेबल। ओ मतलब माय गॉड, <clears throat> बोले सर ये तो बहुत सारी क्लास है, ये तो उसको समझ में नहीं आ रहा, हमको कैसे पता चलेगा कौन सी क्लास Collection की। बोले हाँ, that's a very good question now. अभी हमने सिर्फ classes पढ़ी है, राइट। अभी कौन कौन सी classes होगी, कैसी कैसी classes होगी, ये classes क्यों हैं? तो बेटा मैं आपको बता दूं कि Collection सिर्फ Collection नहीं होता, ये Collection Framework होता है। क्या होता है आपका ये Collection Framework? ऐसा जो है आपके जावा ने आपको मल्टीपल जितने भी पॉसिबल वे हो सकते हैं किसी Collection को स्टोर करने के या एक्सेस करने के, उसके लिए उसने डिफरेंट डिफरेंट आपको interfaces एंड classes दे रखी हैं।
वो सारे interfaces और classes का जो Set कहलाता है वो कहलाता है Framework. तो यहाँ Collection मतलब एक क्लास नहीं होती, Collection मतलब set of interfaces and classes, ठीक है। मतलब कैसे, तो यहाँ पर जब आप जाओगे जावा के अंदर तो एक इंटरफेस पाता पाया जाता है जिसका नाम होता है Collection. फिर उसके तीन स्पेशलाइज्ड चाइल्ड interfaces होते हैं, Set, List एंड Queue. अब ये इंटरफेस मतलब समझ में भी आ रहा होगा, Set अगर इंटरफेस है तो इसमें यूनिक वैल्यूज होंगी, List होगा तो उसमें चाहो तो डुप्लीकेट वैल्यूज कर सकते हो, क्यूज होगा तो उसमें फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होगा, समझ गए आप, ठीक है। और इस Collection जो क्लास है, इस ये सॉरी ये Collection इंटरफेस जो है, Collection इंटरफेस खुद एक दूसरे इंटरफेस को इनहेरिट करता है जिसका नाम होता है इटी इटरेबल, जिसका नाम क्या है, इटरेबल। और इसके अंदर एक ही मेथड पाया जाता है, Iterator. इसका मतलब जब हमने बात की थी शुरू में, चाहे वो Set हो, चाहे वो List हो, चाहे वो Map हो, जहाँ भी जाओगे अगर उसके किसी एलिमेंट को, सारे एलिमेंट को वन बाय वन एक्सेस करना है तो सबके अंदर Iterator मिलता है। तो वो Iterator कौन ला के देता है आपको, ये Iterator, इटरेबल इंटरफेस जो Collection इंप्लीमेंट करता है, Collection इनहेरिट करता है, और इन टर्म्स उसके सारे के सारे चाइल्ड इनहेरिट करते हैं। और उसके अलावा Set के अलावा और भी यहाँ पर इंटरफेस होता है सॉर्टेड Set, मतलब जो Set की वैल्यूज होगी उसको सॉर्टिंग ऑर्डर में जमा देगा, असेंडिंग ऑर्डर में जमा देगा, आपको आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। उसी तरह यहाँ पर Collection Framework का एक और जो है मेंबर होता है वो होता है आपका Map इंटरफेस। उसका फर्दर चाइल्ड होता है सॉर्टेड Map. Map मतलब जिसमें की वैल्यू पेयर स्टोर कराओगे, सॉर्टेड में मतलब वो सारे के सारे Map को जो है की के हिसाब से, की के हिसाब से उसको सॉर्ट कर देगा। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया आपको। तो ये तो सारे interfaces हैं, ठीक है सर, ये तो आपने बता दिया इंटरफेस, लेकिन हमको पता है इंटरफेस में तो सारे एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, वो तो जो है कुछ काम के नहीं होते हैं, वो तो जो क्लास उनको इंप्लीमेंट करती है उसको वो मेथड डिफाइन करना पड़ते हैं, वो classes के इंस्टेंस बनाते हैं। तो इनकी classes कौन कौन सी, तो बेटा इनकी जो कॉन्क्रीट classes होती हैं वो आप देख लो। तो इन इन सारे interfaces की जो कॉन्क्रीट classes हैं उसकी हम बात करते हैं। जैसे Set है तो इसकी होती है हैश Set और ट्री Set. ट्री Set में जाओगे तो ये सॉर्टेड Set होता है, आपके जो है की, की के हिसाब से वो जो भी एलिमेंट करोगे उसको उसको सॉर्टिंग ऑर्डर में जमा देगा, राइट। उसी तरह List होती है तो List में पाई जाती है अरे List, और List में पाई जाती है लिंक List, और इसमें पाया जाता है वेक्टर, इसके अंदर पाया जाता है स्टैक। ठीक है, स्टैक लिंक List के बिहेवियर थोड़े अलग अलग होते हैं, हम देख के आ चुके हैं आपके, ठीक है। उसी तरह Map की बात करोगे तो Map का होता है आपका implementation class concrete class hash में। ट्री Map ये सॉर्टेड होती है तो की के हिसाब से उसको सॉर्टिंग ऑर्डर में जमा देगी, ठीक है। उसी तरह इसमें होती है हैश टेबल, इसी तरह होती है प्रॉपर्टीज़। और जो आप नीचे की जो लाइन देख रहे हो ये कहलाती है हिस्टोरिकल classes. क्यों कहलाती है हिस्टोरिकल classes? क्योंकि ये जावा 1.0 से मौजूद है, ध्यान रखिएगा। कब से मौजूद है भैया ये? जावा 1.0 जब जावा आया था तभी से ये classes मौजूद है। कौन कौन सी क्लास मौजूद है? वेक्टर मौजूद है, स्टैक मौजूद है, हैश टेबल मौजूद है, प्रॉपर्टीज़ मौजूद है। उसके बाद लेटर ऑन जो फर्दर वर्जन आए उसके अंदर इन Collection Framework की अदर classes को इंट्रोड्यूस किया गया फॉर द अलग अलग सिचुएशन। समझ गया बेटा आप?
हाँ आपको समझ में, ठीक है। तो अब मैं आपको थोड़ी और चीज़ बता देता हूँ कि अब आप Collection interface की बात करोगे तो इसमें बहुत सारे मेथड मिलेंगे, जैसे एड, तो एड मतलब एक एलिमेंट को ऐड करो, एड ऑल मतलब कोई दूसरे Collection के सारे एलिमेंट को ऐड करो, क्लियर मतलब सारे एलिमेंट को आ, आ, सारे एलिमेंट को रिमूव कर दो, कंटेंट्स मतलब किसी एलिमेंट की आ, है कि नहीं चेक कर लो, कंटेंट्स ऑल मतलब किसी दूसरे Collection को चेक कर लो, सबसेट तो नहीं है उसका, इज एम्प्टी खाली तो नहीं है, Iterator मतलब वन बाय वन सारे एलिमेंट को एक्सेस करना है, ठीक है ना। रिमूव मतलब एक एलिमेंट को रिमूव करो, रिमूव ऑल मतलब जितने Collection मैच हो रहे हैं जो है उनको मैच कर, उनको जो है रिमूव कर दो। रिटर्न ऑल मतलब जितने एलिमेंट दूसरे Collection के मैच हो रहे हैं उसको रिटर्न कर लो, बाकी सबको रिमूव कर दो, है ना। साइज से पता लगा लो कि इस Collection की साइज़ क्या है, समझ गए, कितने नंबर ऑफ एलिमेंट आपने स्टोर किए हैं, समझ गए, ठीक है। इसी तरह List की बात करोगे तो List में और भी एडिशनल मेथड होते हैं, जैसे एड और इंडेक्स नंबर ओ, मतलब इसका मतलब इस पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर पे जाके इस ऑब्जेक्ट को ऐड कर देगा और बाकी उस इंडेक्स नंबर के ऑब्जेक्ट को नीचे की तरफ खसका देगा। गेट मतलब उसमें से किसी एलिमेंट को गेट कर लो, रिमूव कर दो इंडेक्स नंबर की मदद से। Set मतलब जो है इंडेक्स नंबर पे, इस इंडेक्स नंबर पे जो वैल्यू है उसको चेंज कर लो आप। और इंडेक्स ऑफ मतलब पता लगा के बता देगा भाई जो वैल्यू आप पास करोगे पता लगा पता लगा के बता देगा भाई ये कौन से इंडेक्स में मौजूद है। लास्ट इंडेक्स ऑफ, जैसे हमने बोला था List के अंदर डुप्लीकेट एलिमेंट होते हैं, तो आप जब इंडेक्स ऑफ की बात करोगे तो वो आगे से सर्च करना चालू करेगा, और जब लास्ट इंडेक्स ऑफ की बात करोगे तो पीछे से सर्च करना चालू करेगा, जो भी इंडेक्स नंबर है आपको दे देगा। उसी तरह जो है List में से सब List निकालना है तो इसको यूज़ कर लो आप, सब List तो सब List निकाल के ला देगा, समझ गए आप, ठीक है। और इसमें एक और बात ध्यान रखो, यदि आप चाहो तो इसके अंदर नल वैल्यू इंसर्ट करा सकते हो यदि List है तो, और उसमें मल्टीपल नल वैल्यू आ सकती है, समझ गए आप। मल्टीपल नल वैल्यूज़ को आप चाहो तो इंसर्ट करा सकते हो। Set की बात करोगे तो उसमें कोई एडिशनल मेथड नहीं होता, लेकिन सारे एलिमेंट यूनिक होंगे और इसमें एक ही वैल्यू आपकी नल होती है, क्योंकि ये तो यूनिक होता है ना भाई, ये नल मतलब एक बार इंसर्ट कर दिया कर दिया, अब दूसरी बार आप इंसर्ट नहीं कर सकते, है ना, ठीक है। और इसके अलावा इसके अंदर कोई एडिशनल मेथड नहीं होते हैं, जो Collection के अंदर होते हैं वही सारे मेथड्स होते हैं, समझ गए आप, ठीक है। उसी तरह हमने Queue की बात की थी, तो अगर ऑफर करोगे तो ऐड हो जाएगा, पिक करोगे तो चेक करके बता देगा अभी जो है सबसे टॉप पे अभी किस किस एलिमेंट की बारी है। पोल मतलब जो भी अभी फर्स्ट न्यू होगा उसको फर्स्ट आउट करके बाहर निकाल देगा, समझ गए आप, right. Interface is clear, queue is clear. अब यहाँ पर <clears throat> एक और कॉन्सेप्ट आता है, कई बार आपके मन में आता होगा या कई बार क्वेश्चन पूछते हैं आप, बोले सर ऐसा थोड़ी ना होता है कि एक Collection एक Collection के अंदर सारे के सारे अलग अलग टाइप के ऑब्जेक्ट स्टोर करते हैं, ऐसा थोड़ी ना होता है। वो तो सारे के सारे नाम होंगे या सारे के सारे पर्सन होंगे, सारे के सारे सर्कल होंगे या सारे के सारी मार्कशीट होगी। तो ऐसा होता है 99% केसेस में ऐसा होता है कि सारे के सारे एलिमेंट एक ही टाइप के होते हैं, कोई भी Collection बनाओ आप। कभी कभी रेयर केस में होता है कि एक ही Collection में हम अलग अलग टाइप का ऑब्जेक्ट स्टोर कराते हैं, ठीक है। तो क्या ऐसा कर सकते हैं हम कि हम जो है किसी Collection का डेटा टाइप भी डिफाइन करते हैं कि भाई ये Collection के अंदर सिर्फ जो है ये पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट स्टोर होगा, इसी टाइप का डेटा स्टोर होगा, तो कोई दूसरा टाइप का डेटा स्टोर नहीं होगा। वेरी गुड, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। तो ये जो Collection होता है, अभी तक हमने Collection बनाया, इसमें अलग अलग टाइप के ऑब्जेक्ट को हमने स्टोर कराया, लेकिन आपको अगर उसकी डिक्लेरेशन के समय ही पता हो कि ये Collection जैसे अरे list है, इसके अंदर सिर्फ, अंदर सिर्फ स्ट्रिंग स्टोर होने वाली है, तो आप ये कॉर्नर ब्रैकेट लगा लगा के उसका डेटा टाइप भी डिफाइन कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आपने एल जो ऑब्जेक्ट बनाया है Collection का, इसके अंदर सिर्फ स्ट्रिंग स्टोर होगी, क्योंकि आपने उसका डेटा टाइप दे दिया स्ट्रिंग, उसके अंदर कभी भी इसके अलावा कोई दूसरी वैल्यू आप स्टोर नहीं करा सकते। समझ गए? तो जब आप किसी Collection का Generics डिफाइन कर देंगे तो जब उसमें से वैल्यू निकालेंगे तो आपको पता है कि इसमें स्ट्रिंग स्टोर थी, स्ट्रिंग बाहर निकाल निकलेगी, तो कभी भी इसको टाइप कास्ट नहीं कराना पड़ेगा। अदरवाइज पहले आपको टाइप कास्ट कराना पड़ता था। Got it? उसी तरह आप चाहो तो दूसरे भी आपके पास Collection है, जैसे अरे list के अंदर स्ट्रिंग बनाया, उसी तरह हैश Set का भी स्ट्रिंग बना दो, इसमें हैश Set के अंदर जो भी है वो सिर्फ स्ट्रिंग होगी। या आपने बोल दिया पर्सन तो पर्सन ही होगा, या आपने बोल दिया इंट तो सिर्फ इंटीजर ही होगा। समझ गए आप? ये Iterator आपका स्ट्रिंग टाइप का ही होगा। उसी तरह हैश Map है तो इसमें बोल दिया जो की होगी वो सिर्फ इंटीजर होगा और वैल्यू क्या होगी आपकी, स्ट्रिंग होगी, या कोई दूसरा ऑब्जेक्ट होगा, जैसा आप चाहें बता सकते हैं। इस तरीके से आप चाहो तो यहाँ पर जो है किसी भी Collection का डेटा टाइप बता सकते हैं। गॉट it? समझ में आया आपको दोस्तों? ठीक है, तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि अपन ने क्या क्या सीखा आज। तो अब हमने सीखा Collection क्या होते हैं और Collection के टाइप कौन से होते हैं और Autoboxing और Unboxing क्या होती है, Collection Framework में कौन कौन सी interfaces होते हैं, Collection Framework की कौन कौन सी कॉन्क्रीट क्लास होती है, और जो है आपका Iterator क्या होता है जिसकी मदद से सारे के सारे एलिमेंट्स को आप जो है वन बाय वन एक्सेस कर सकते हैं। और जब Iterator क्रिएट करते हो तो Fail Fast condition क्या होती है, और फिर आप चाहो तो किसी Collection का डेटा टाइप भी डिफाइन कर सकते हो, that is called generics. हाँ दोस्त समझ में? तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है आज के सेशन में बड़ा मज़ा आया होगा। मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। अगर आपको मज़ा आया है तो इसको like ज़रूर करें और भैया इसको share भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ठीक है, okay, thank you so much. अब हम मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। Thank you.